नमस्कार, Easy 2 Learn में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। कल हमने शार्प टॉर्क और लोड, शार्प टॉर्क और आर्मेचर टॉर्क देख लिया था, उसके ऊपर के थोड़े बहुत हम दो NUMERICAL देख लेते हैं आज के लेक्चर में और हम आगे स्विच करेंगे। तो चलिए पहला NUMERICAL देख लेते हैं। A DC motor take an armature current of, of 110 ampere at four, uh, four, 480 volt. Armature circuit resistance, armature circuit resistance 2.0 ohm. The machine has 6 pole and the armature is lap connected with six, eight, eight hundred sixty-four conductors. The flux per pole is 0.05 Weber. Calculate speed. And second क्या करना है हमें, the gross torque developed by the armature. चलो ये दोनों तो हमें समझ में आ गया कि फाइंड क्या करना है, फाइंड इक्वल्स टू स्पीड करना है। फाइंड क्या करना है हमें, स्पीड करना है। और armature torque, gross armature torque यानी क्या फाइंड करना है हमें, armature torque T A equals to. चलो ये दोनों तो समझ में आ गया है कि हमें ये फाइंड करना है। अब गिवन क्या दिया है, गिवन इक्वल्स टू, सबसे पहली बात तो डीसी मोटर दिया हुआ है यहाँ पे, इन्होंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है कि शंट मोटर है, सीरीज मोटर है, इसलिए हम, हम, अ, कोई भी मोटर डी, अ, पर्टिकुलर मोटर नहीं दी हुई, इसलिए हम वो जो, अ, टॉर्क का फार्मूला था आर्मेचर टॉर्क का, वही जो सबके लिए अप्लाई होता है, वही, सॉरी सबके लिए यानी कि जो मेन टॉर्क का फार्मूला निकाला था हमने कल, वही लेंगे। आगे चल के मैं बताता हूँ, डोंट वरी, ठीक है। तो और क्या दिया हुआ हमें, करंट, आर्मेचर करंट सबसे पहले आई ए इक्वल्स टू क्या दिया है, one one zero ampere, one hundred and ten ampere. Voltage दिया हुआ है V is equal to four eighty volt दिया हुआ है। आर्मेचर, अ, सर्किट रेजिस्टेंस, आर्मेचर का यानी कि आर ए दिया हुआ है, R A zero point two ohm. The machine has 6 pole, machine के पोल भी दिए हुए हैं, 6 है, ठीक है। And the armature is lap connected, हाँ ये इंपॉर्टेंट चीज़, लैप कनेक्टेड दिया हुआ है। अब देखो पैरेलल पैथ के लिए हमें इसका काम पड़ेगा। चलो आगे देखते हैं। कंडक्टर कितने दिए हुए हैं, conductor Z equals to 864 conductor.
eight hundred sixty four, ठीक है। अब आगे क्या है, flux per pole five per, per pole equals to zero point zero five weber दिए हुए हैं, ठीक है। इतना सब कुछ हमें, अ, दिया हुआ है। अब हम करेंगे कैलकुलेशन, ठीक है। अब आते हैं हम प्रोसीजर पे। सबसे पहले हम एन निकाल लेते हैं, सबसे पहले हम एन निकाल लेते हैं यानी स्पीड निकाल लेते हैं। अब स्पीड किसके फॉर्मूले में हमें रिलेट करता है, याद कीजिए बैक ईएमएफ का एक हमारा फार्मूला था जो कि बहुत बार हो गया, back EMF equal to V, क्या था बैक ईएमएफ का formula, phi Z N upon sixty into P by A, ये फार्मूला था हमारा बैक ईएमएफ का। अगर मैंने किसी तरह से बैक ईएमएफ निकाल लिया तो फाई तो है मेरे पास, जेड भी है, एन, एन तो निकालना है, एन निकल जाएगा, पी भी दिया हुआ है और ये भी निकाल सकता हूँ। ये कैसे निकाल सकता हूँ, लैप वाउंड। लैप वाउंड के लिए ये कितना दिया होता है हमेशा, for lap winding, lap winding क्या होता है, number of pole equals to number of parallel path होता है ना। लैप वाइंडिंग में हमने ये, अ, कंडीशन देखी थी। इसका मतलब नंबर ऑफ पैरेलल पाथ भी है, ए की भी वैल्यू है मेरे पास, ई बी निकालना है। अब ई बी किस तरीके से निकाल सकते हैं, देखते हैं। E B, E B equals to, uh, V minus I A R A, ये एक वी का फार्मूला, ई, ई बी निकालने का यानी कि बैक ई एम एफ निकालने का हमारे पास फार्मूला था। देखिए इसमें देखिए वी भी दिया हुआ है, आई ए भी दिया हुआ है, आर ए भी नहीं, इसमें इससे निकल जाएगा। चलो वोल्टेज कितना दिया है, four eighty volt, four eighty volt, ठीक है, माइनस, अ, आई ए कितना दिया हुआ है, आई ए दिया, दिया हुआ है one one zero, ampere into one one zero ampere into R A कितना दिया है, आर ए दिया हुआ है zero point two equals to, equals to, equals to मेरा ई बी आ जाएगा, अ, four five eight volt, four five, four hundred five, अ, four hundred fifty eight volt E B आ जाएगा। चलो अभी ई बी भी निकल गया मेरा, बाकी सब चीज़ें तो दी हुई है, तो मैं इस वैल्यू में इस फार्मूले में रखता हूँ, इस फार्मूले में ई बी की वैल्यू रख के ये वैल्यू फाइंड कर लेता हूँ। डायरेक्ट आप कैल्सी से भी कर सकते हैं और निकाल भी सकते हैं, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ ई बी कितनी निकला है, four five eight equals to, uh, five कितना है हमारा zero point zero five into Z कितना है, अ, Z, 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 Z कहा गया, हाँ, eight six four into N, N तो हमें निकालना ही है, ठीक है, अपॉन अपॉन क्या है? Sixty upon sixty into into number of parallel sorry number of pole कितनी है? सिक्स। और लैप लैप वाइंडिंग की कंडीशन क्या है? Number of parallel pole equals to number of sorry number of number of pole equals to number of parallel path, ये कंडीशन है। अब पोल सिक्स दिए हैं तो नंबर ऑफ पैरेलल पाथ भी कितने रहेंगे मेरे? सिक्स रहेंगे, तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ सिक्स अपॉन सिक्स, ठीक है। अब देखिए इसका जो कैलकुलेशन अगर हम निकालने जाएंगे, हमारी एन की वैल्यू अगर हम एन को निकालते हैं एन इक्वल्स टू कैल्सी में डायरेक्ट पुट करके, या फिर सॉल्व भी कर सकते हो आप इसको, तो ये आ जाएगी सिक्स थ्री सिक्स। एक मिनट मैं चेक कर लेता हूँ एक बार, एक बार कैल्सी पे शायद रॉन्ग हो सकता है। हाँ, six three six R P M, six hundred thirty six R P M, R P M speed कितने। चलो हमारा एन, सॉरी एन तो निकल के आ गया, एन निकल के आ गया। अभी हमें क्या निकालना है? टॉर्क। टॉर्क भी जल्दी से निकल जाएगा। अब एन निकल के आ गया तो टॉर्क को क्या टाइम लगने वाला है निकालने के लिए, है ना, निकाल लेते हैं। चलो देखिए टॉर्क का फार्मूला क्या था हमारा, T A equals to, T A equals to हमारा क्या था, zero point zero point one five nine phi Z I A into P by A newton metre. ये फार्मूला था, हमने निकाला था पिछले लेक्चर में, ठीक है। अब देखो फाइव भी दिया हुआ है मुझे, जेड भी दिया हुआ है, आई ए भी दिया हुआ है, पी और ए भी दिया हुआ है, ठीक है। सब चीज़ें तो दिए दी है हमें यहाँ पे। चलो तो फिर वैल्यू पुट कर देते हैं। टी ए इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, zero point one five nine into five कितना है हमारा, जीरो पॉइंट जीरो फाइव, थोड़ा फास्ट लेते हैं। और यह जेड कितना है हमारा, eight six four into armature current कितना है, वन वन जीरो इंटू पी कितना है सिक्स और ए कितना है सिक्स। इसके बारे में हमने अभी अभी डिस्कशन किया, तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। चेक कर लीजिए आप एक बार कैल्सी पे, मैं भी कैल्सी पे पुट कर देता हूँ। आंसर आता है seven five six, seven five six point three newton metre, ठीक है। यानी कि टॉर्क हमारा कितना आ गया, T A equals to armature, हम हमें इसमें इस NUMERICAL में हमें क्या निकालना था, स्पीड, जो कि हमने निकाल ली एन, और gross torque develop by armature, यानी कि आर्मेचर टॉर्क निकालना था, जो कि अभी अभी हमने निकाला कितना है, seven five six point three newton, newton metre. ये हमारे दोनों वैल्यू निकल के आ गए।